Hey, so hello everyone, this is CA Aakash Kandoi and I hope everyone of you is doing absolutely amazing. एक छोटा सा क्रिस्प सा वीडियो आपके लिए रिकॉर्ड कर रहा हूं क्योंकि काफी बच्चों को कंफ्यूजन होता है कि सर OCI R में क्या आएगा, OCI NR में क्या आएगा, है ना, प्रॉफिट एंड लॉस में क्या क्या आइटम्स आते हैं, राइट। तो मैंने सोचा कि एक छोटा सा वीडियो रिकॉर्ड कर लेता हूं, तो इससे आपकी हेल्प हो जाएगी और साथ में एक Question भी सॉल्व कर लेंगे जो आपके एग्जाम में आ सकता है, ठीक है। अच्छा, एक बात और ध्यान रखना, ये Question तब देखना जब आपने fr एक बार पढ़ रखा हो, ठीक है। fr पढ़ नहीं रखा और ये देखोगे तो कुछ समझेगा नहीं, ठीक है। सबसे पहले आपको अगर पता होगा, शुरुआत करते हैं फटाफट से डिस्कस करने की, एग्जाम का समय ज्यादा आपका समय लूंगा नहीं, जो भी इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट बातें वही करूंगा, ठीक है। तो लेट्स स्टार्ट इमीडिएटली। अच्छा, ये नोट्स कहां मिलेंगे सर? ये मैं Telegram पे डाल दूंगा, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक है, Telegram ज्वाइन करो, नोट्स डाउनलोड कर लो। उसके अलावा आगे देखने के पहले प्लीज पहले सब्सक्राइब करना, फिर ही देखना, ठीक है। हाँ, तो ज्यादा इफेक्टिवली समझ आता है, ऐसा मैंने सुना है। चलो एनीवेज, अब ध्यान से सुनना। सबसे पहले जब अपन अदर कॉम्प्रिहेंसिव इनकम की बात करेंगे तो इसके दो कैटेगरी होती है। अगर आपको पता रहेगा, इसका एक होता है OCI NR और एक होता है OCI R। अब मैं थोड़ा आपको बेसिक आइडिया देता हूं दोनों का मतलब क्या होता है। NR का फुल फॉर्म होता है नॉन रिक्लासिफाइबल। इसका मतलब जिस आइटम के ऊपर आपने OCI NR का प्रॉफिट बुक किया है, है ना, जो भी OCI NR का प्रॉफिट लॉस है वो अदर इक्विटी में होता है जमा, ठीक है। जब वो आइटम आपके बैलेंस शीट से बाहर जाएगा, फॉर एग्जांपल आपने पीपीई के ऊपर कोई OCI NR में रीवैल्यूएशन गेन बुक किया था, वो फिर अदर इक्विटी के रीवैल्यूएशन सरप्लस में दिख रहा होता है, बराबर। जब आप इस पीपीई को डिस्पोज करोगे ना, जब आप इस पीपीई को डिस्पोज कर दोगे तो इस सरप्लस का क्या होगा? तो अगर वो NR वाला है तो ये सरप्लस डायरेक्टली रिटेन्ड अर्निंग्स में ट्रांसफर हो जाता है, और अगर वो आर वाला होता है, OCI R वाला, तो फिर ये सरप्लस को हम पहले प्रॉफिट एंड लॉस में ट्रांसफर करते हैं, बराबर। तो आर NR का ये बेसिक मतलब हो गया, मैंने आपको शॉर्ट में समझा दिया, ठीक है। ये होता है आर या NR का मतलब। तो अब आपको मालूम पड़ना चाहिए कि आर में क्या आएगा, NR में क्या आएगा। सर डिसाइड कौन करता है आर में क्या NR में क्या? तो ये इंड एएस में डिफाइंड है, वो आपको याद करने होते हैं। सबसे पहला NR की कैटेगरी की बात करें जो इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट वाले हैं। सबसे पहला changes in revaluation surplus. Sir इसमें क्या आता है? अगर आपका कोई भी इंड एएस 16 या 38, उसका अगर आपको पता है इनिशियली जब आपको रीवैल्यूएशन गेन आता है तो गेन जाता है ओसीआई में, तो ओसीआई किसा? OCI R वाला, ठीक है। तो रीवैल्यूएशन गेन अगर आता है 1638 पे तो जाता है OCI NR के अंदर, ठीक है। उसके अलावा remeasurement of defined benefit plans, sir ये कौन सा है? ये आपके इंड एएस 19 में कवर्ड होता है। आपको अगर याद रहेगा तो there is something known as actuarial gain loss on DBO या फिर actuarial gain loss on plan asset. अगर आपको डीबीओ या प्लान असेट के ऊपर एक्चुअल गेन लॉस होता है तो वो जाता है OCI NR के अंदर, ध्यान रखना। उसके अलावा equity instruments through OCI, sir ये कहां कवर्ड है? ये कवर्ड है आपके इंड एएस 109 के अंदर। कभी-कभी क्या होता है, आपके पास एक इररिवोकेबल ऑप्शन होता है, है ना। जब अपन बिजनेस मॉडल टेस्ट सीसीएफसी टेस्ट करते हैं तो वो बोलता है अगर सीसीएफसी मीट नहीं करेगा तो आपको एफवीटीपीएल में जाना पड़ेगा। लेकिन इक्विटी इंस्ट्रूमेंट्स के केस में you have an irrevocable option कि अगर वो आप ऑप्शन चूज करोगे तो instead of transferring the gain loss in profit and loss you can you can choose FVT OCI NR वाला ऑप्शन, बराबर क्या। तो वो इररिवोकेबल ऑप्शन अगर आपने चूज किया इक्विटी इंस्ट्रूमेंट्स के लिए तो उसका जो भी गेन लॉस है instead of going to profit and loss, देखो एफवीटीपीएल का मतलब क्या होता है, एफवीटीपीएल मतलब उसका जो भी गेन लॉस है वो प्रॉफिट एंड लॉस में जाता है, बराबर। और एफवीटी OCI NR का मतलब क्या होता है, उसका जो भी फेयर वैल्यू गेन लॉस है वो OCI NR में जाता है। तो इक्विटी इंस्ट्रूमेंट्स में you have an irrevocable option, अगर कंपनी वो चूज करेगा, है ना, तो उस केस में जो भी गेन लॉस है इक्विटी इंस्ट्रूमेंट्स पे वो जाएगा OCI NR के अंदर, वो इररिवोकेबल ऑप्शन वाला चीज। तो मैं बोलता हूँ इररिवोकेबल ऑप्शन, ये ऐसा लिख के रखो। इसलिए मैं कह रहा आपका पूरा fr एक बार पढ़ा हुआ रहेगा तो आपको बेटर समझेगा, ठीक है, लास्ट डे पे बढ़िया काम आएगा आपको। तो इररिवोकेबल ऑप्शन वाला कोई भी गेन लॉस होता है इक्विटी इंस्ट्रूमेंट्स पे वो जाएगा OCI NR के अंदर। उसके अलावा दो और चीज है, ये एक फाइनेंशियल लाइबिलिटीज का ओन क्रेडिट रिस्क वाला पॉइंट है, इतना क्रिटिकल नहीं है, स्किप कर सकते हो। उसके अलावा आपका आता है अदर कॉम्प्रिहेंसिव इनकम। जब एसोसिएट का, आपको पता है ना अपन इक्विटी मेथड फॉलो करते हैं, तो एसोसिएट या जॉइंट वेंचर जो भी प्रॉफिट कमाएगा अपना इन्वेस्टमेंट का वैल्यू उतना से बढ़ता है। अगर एसोसिएट ने कोई भी प्रॉफिट एंड लॉस का प्रॉफिट कमाया तो सीएफएस के अंदर हम भी उसको प्रॉफिट एंड लॉस में दिखाते हैं। अगर एसोसिएट ने कोई भी ओसीआई वाला प्रॉफिट कमाया तो हम भी उसको अपने सीएफएस में ओसीआई में दिखाते हैं। तो अगर एसोसिएट ने OCI NR में कोई प्रॉफिट बुक किया है तो सीएफएस में भी वो OCI NR में दिखता है। अगर एसोसिएट ने वो OCI R में प्रॉफिट बुक किया है तो हमारे ओसीआई में भी वो सीएफएस के अंदर भी वो OCI R में दिखता है, बराबर। लेकिन ये दो पॉइंट इतने क्रिटिकल नहीं है, बाकी कोई आएगा तो ठीक। उसके अलावा आर की बात करते हैं, आर में भी दो इंपॉर्टेंट है। सबसे पहला exchange difference in translating the foreign operation. देखो फॉरेन ऑपरेशन के फाइनेंशियल जब आप ट्रांसलेट करते हो, देखो एक होता है फॉरेन करेंसी में ट्रांजैक्शन और एक होता है ट्रांसलेशन। अगर ट्रांसलेशन वाला सीन है, मतलब आपने फॉरेन ऑपरेशन के फाइनेंशियल्स को ट्रांसलेट किया है अपने करेंसी में, जब ट्रांसलेट करते हो तो वो जाता है OCI R के अंदर। इसमें एक बात ध्यान रखना, अगर कोई भी फॉरेन करेंसी ट्रांजैक्शन होता है, ट्रांजैक्शन, ट्रांसलेशन अलग होता है, ट्रांजैक्शन अलग होता है। अगर कोई भी फॉरेन करेंसी ट्रांजैक्शन होता है उस पे जो भी गेन लॉस है वो आपके मोस्ट ऑफ द केसेस में प्रॉफिट एंड लॉस में जाता है। इस बात का आप ध्यान रखना, बराबर। फॉरेन करेंसी ट्रांजैक्शन अलग होता है और ट्रांसलेशन अलग होता है। ट्रांजैक्शन का gain loss profit and loss में जाता है, ये ध्यान रखना। उसके अलावा अगर कोई भी डेट इंस्ट्रूमेंट्स है जो ओसीआई वाले हैं, अब ये ओसीआई वाले कौन से होंगे, अगर आपके पास कोई भी इन्वेस्टमेंट इन डिबेंचर्स है जो आपका बिजनेस मॉडल सीसीएफसी टेस्ट मीट करने के बाद वो आपको OCI R में भेज रहा है, तो उसका जो भी गेन लॉस है ये भी इंड एएस 109 में कवर्ड है। तो डेट इंस्ट्रूमेंट्स के ऊपर अगर आपका बिजनेस मॉडल टेस्ट सीसीएफसी टेस्ट करने के बाद अगर वो आपको एफवीटी ओसीआई में भेज रहा है तो वो OCI R में भेज रहा होता है, तो इसका जो भी गेन लॉस है वो जाता है OCI R के अंदर, ये बात ध्यान रखना। उसके अलावा एक कैश फ्लो हेज वाला अपन एक क्वेश्चन करते हैं फाइनेंशियल इंस्ट्रूमेंट्स में, तो हेजिंग के ऊपर जो भी गेन लॉस है वो भी OCI R में जाता है। फिर ये वाला पॉइंट मैंने डिस्कस आपके साथ ऑलरेडी कर लिया कि जब एसोसिएट कोई भी OCI R का प्रॉफिट कमाता है तो हम भी उसको सीएफएस में OCI R में रिकॉर्ड करते हैं, बराबर। बट ठीक है, तो ये तीन, तीन आइटम आपको याद रखने हैं एनआर वाले, और दो आइटम आपको याद रखने हैं आर वाले from exam point of view, ठीक है। अच्छा एक और चीज, ये एसोसिएट का जब आप सीएफएस में प्रॉफिट बुक करते हो ना ओसीआई के अंदर, तो ये ओसीआई से रिक्लासीफाई कब होता है उसके ऊपर एक क्वेश्चन है, वो मैंने अपने ही यूट्यूब पे डाल रखा है, Ind AS 103 and 110 reclassification of OCI R and NR, वो वैसे उस नाम से एक क्वेश्चन है, वो भी करके चले जाना, ठीक है। बट इसको इस वाले वीडियो में आपसे इतना याद रखो, एनआर में क्या आता है, आर में क्या आता है, आपको समझा ये वाला पार्ट। मेनली आपको एनआर आर से भी ज्यादा ये याद रखना है कि ओसीआई में क्या क्या आता है, ठीक है। I hope this is clear to everyone. चलो अब एक क्वेश्चन था इंड एस 1 का, मेरी किताब का इलस्ट्रेशन नंबर 20, चिंता मत करो इसके पास नहीं है मेरी किताब, मैं ये, अ, पोर्शन Telegram पे डालूंगा, चिंता मत करना। अच्छा अगर आपको ये वीडियो अब तक हेल्पफुल है तो लाइक जरूर कर देना, ठीक है। चलो अब फटाक से क्वेश्चन डिस्कस कर लेते हैं इन इलस्ट्रेशन नंबर 20। इसमें करना क्या है, ये इंड एस 1 का क्वेश्चन है, इसमें सिर्फ एक चीज बोला है, आपको बताना है कि ये ट्रांजेक्शन कहां अपीयर करेगा, पीएनएल की ओसीआई। अब वो OCI R NR पूछा ही नहीं है, ठीक है, सिर्फ बोला है ओसीआई में कि प्रॉफिट एंड लॉस में। तो सबसे पहला remeasurement of defined benefit plan, अभी डिस्कस किया अपन ने, इंड एस 19 वाला ओसीआई में जाएगा। अगर मैं प्रिसाइसली बात करूं तो ये OCI एनआर में जाएगा और पूछा नहीं है। आगे करंट सर्विस कॉस्ट, ये भी इंड एस 19 में आता है, ये प्रॉफिट एंड लॉस में जाता है। उसके अलावा रीवैल्यूएशन सरप्लस, मैंने बताया था ना इंड एस 16 का और 38 का जो भी गेन लॉस आएगा वो ओसीआई में जाता है, टू बी प्रिसाइज वो OCI एनआर में जाता है। उसके अलावा gain loss arising from translating monetary asset in foreign currency, जब आप मॉनेटरी असेट ट्रांसलेट करते हो इसका मतलब वो ट्रांसलेटिंग वर्ड देख के कंफ्यूज मत हो, मॉनेटरी असेट ट्रांसलेट करना मतलब कहीं ना कहीं फॉरेन करेंसी ट्रांजैक्शन आपने किया रहेगा, इसलिए आप वो सिर्फ मॉनेटरी असेट को ट्रांसलेट कर रहे हो, तो इसका जो भी गेन लॉस है ट्रांजैक्शन का ये प्रॉफिट लॉस में जाता है। लेकिन जब आप पूरे फाइनेंशियल स्टेटमेंट ट्रांसलेट करते हो तो वो ओसीआई में जाता है, बराबर। देखो जब सिर्फ एक आध दो असेट लायबिलिटी ट्रांसलेट कर रहे हो मतलब वो ट्रांजैक्शन की वजह से था तो वो प्रॉफिट एंड लॉस में जाएगा, लेकिन जब पूरे फाइनेंशियल आप ट्रांसलेट करोगे तो कहीं ना कहीं वो ओसीआई में जाता है, टू बी प्रिसाइज वो OCI R में जाएगा, ठीक है। उसके अलावा gain loss from investment in equity designated at fair value through OCI. Generally equity instruments बोलेगा तो शायद वो इररिवोकेबल ऑप्शन आपने चूज किया रहेगा, बिकॉज इक्विटी इंस्ट्रूमेंट्स कभी भी सीसीएफसी टेस्ट नहीं मीट करता है, तो ओसीआई वाले हैं मतलब वो इररिवोकेबल ऑप्शन वाला ही होगा, तो ये जाएगा आपके ओसीआई में, to be precise OCI NR में। चलो मैं लिख दूं क्या, जैसे ये था एक एक करके लिख देता हूं मैं, ये वाला ऊपर वाला एनआर में जाएगा, ये भी आपका एनआर में जाएगा, उसके अलावा ये वाला आपका प्रॉफिट लॉस में ट्रांसलेटिंग एफएस ये आपका आर में जाएगा, और ये इक्विटी इंस्ट्रूमेंट्स वाला अगेन आपका एनआर में जाएगा। आर एनआर अगेन पूछा नहीं है बट अपन थोड़ा टेक्निकली अच्छे से सीख रहे हैं इसलिए मैंने आपको बता दिया वो चीज भी। उसके अलावा अगर कोई भी इनकम टैक्स का एक्सपेंस है प्रॉफिट एंड लॉस में अनटिल एंड अनलेस ये मेंशन हो कि ये इनकम टैक्स ओसीआई वाला आइटम के ऊपर है। एक्चुअली इनकम टैक्स का लॉजिक ऐसा रहता है, जिस आइटम पे टैक्स भर रहे हो अगर वो आइटम प्रॉफिट एंड लॉस का तो इनकम टैक्स भी प्रॉफिट एंड लॉस में, लेकिन जिस आइटम पे टैक्स निकाल रहे हो अगर वो आइटम ओसीआई का तो उसका इनकम टैक्स भी ओसीआई में। When nothing is mentioned always assume ये इनकम टैक्स प्रॉफिट एंड लॉस वाला होगा। उसके अलावा शेयर बेस्ड पेमेंट का एक्सपेंस याद है क्या, एसबीपी एक्सपेंस टू एसबीपी रिजर्व या एसबीपी लायबिलिटी अपन ट्रांसफर करते हैं, तो जो एसबीपी एक्सपेंस है, है ना, वो कहाँ जाता है, एम्प्लॉय बेनिफिट एक्सपेंस में जाता है, वो जाता है आपके प्रॉफिट एंड लॉस में, एम्प्लॉय बेनिफिट एक्सपेंस, तो ये प्रॉफिट एंड लॉस में जाएगा, सिंपल, बराबर। चार मार्क का क्वेश्चन है, कभी आ गया तो आ गया, बट उसके अलावा ये भी आपको याद रखना जरूरी है। तो कोशिश पूरी की है मैंने आपके लिए, तो हो, I hope this video might be helpful. Download जरूर कर लेना और अच्छे से करके चले जाना, ठीक है। और अगर आप ये वीडियो पहले देखने की कोशिश कर रहे थे आपको नहीं समझ आया, चिंता मत करो, जब एफ आर एक बार पूरा रिवाइज कर लोगे ना तो आपको चीजें समझ आ जाएगी, तो you need not worry about it, ठीक है। तो thank you so much everyone, won't take much of a time, bye bye everyone, take care, see you all and best of for exams, ठीक है। वीडियो पसंद आ लाइक जरूर करना, कमेंट जरूर कर देना, ठीक है। चलो, और सब्सक्राइब अभी भी नहीं किया है तो कर लो। चलो बाय बाय, टेक केयर।